जय झारखंड। अरे कैसे लिया झारखंड? कैसे लिया झारखंड? झारखंड के शहीद अमर रहे।
ग्रामीण स्तरीय आप लोग जो है विस्तार किए हैं जेबी केसेस का, क्योंकि शायद से जो पंचायत लेवल का विस्तार है ये यहाँ से सिल्ली विधानसभा से पहली बार हो रहा होगा जेबी केसेस का, तो उसको लेकर के आप एक छोटा सा संदेश।
देखिए, पहले तो बच्चा बनता है तो माँ के गोद से मातृभाषा।
नवंबर 2000 को झारखंड राज्य का गठन हुआ, लेकिन उन्होंने एक बड़ा अच्छी बातें कही थी कि बनकर उठूंगा सवाल, बन पड़े तो रखना जवाब, मेरा खून बेकार ना जाए, मेरे खून का हिसाब रखना। तो
जोहार नमस्कार। अभी हम लोग सोनाहातू प्रखंड में मौजूद है। हमारे सामने देख सकते हैं सभी ग्रामीण वासी यहाँ पे हैं और एक बैनर लिए खड़े हुए हैं झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति का। सोनाहातू प्रखंड लिखा हुआ है। पंचायत स्तरीय विस्तार सह जन जागरण कार्यक्रम यहाँ के लोगों द्वारा किया गया। इस जगह पे हम लोग जहाँ मौजूद है, उस जहाँ पे मैदान है, वो मैदान का नाम क्या है दादा? टांग टांग मैदान।
टांग
टांग टांग मैदान में हम लोग अभी मौजूद है और देख सकते हैं तमाम जो गांव के लोग हैं, ग्रामीण के लोग हैं, वो यहाँ पे मौजूद हैं। वो इसलिए मौजूद है कि पंचायत स्तरीय विस्तार हो रहा है जेबी केएसएस का। और हमारे साथ इसी कड़ी में छात्र नेता devendr mahto जी हैं। बहुत ही प्रभावी और ग्रामीण लोग हमारे साथ हैं जो कि साथ में यहाँ पे है। सबसे पहले दादा आपका जोहार।
जोहार।
किस तरह का आप लोग ग्रामीण स्तर में स्तर में आप लोग यहाँ पे विस्तार किए पार्टी का,
ग्रामीण स्तर में हम लोग पार्टी का विस्तार हम लोग मिल के सबको ये आगे बढ़ाएंगे इसको।
जेबी केसेस को, क्या कुछ संदेश दीजिएगा, चूंकि आप लोग ग्रामीण स्तरीय विस्तार कर रहे हैं यहाँ पे।
हाँ, बहुत दिन हम लोग का शोषण हो गया, अब हम लोग नहीं सहेंगे ना।
अब नहीं सहीएगा। क्या लगता है दादा आपको, ग्रामीण स्तरीय आप लोग जो है विस्तार किए हैं जेबी केसेस का, क्योंकि शायद से जो पंचायत लेवल का विस्तार है ये यहाँ से सिल्ली विधानसभा से पहली बार हो रहा होगा जेबी केसेस का, तो उसको लेकर के आप एक छोटा सा संदेश।
देखिए, पहले तो बच्चा बनता है तो माँ के गोद से मातृभाषा सीखता है। तो हम ग्रामीण से हम यही कहेंगे कि जे बी जे बी के एस एस के बारे आप अपने बच्चे को, अपने माँ को, यहाँ पर बच्चा का पढ़ाई नहीं, बच्चा को आपने पढ़ाया है, और बच्चों को हम कहेंगे कि अपने माँ बाप चाचा चाची को पढ़ाइए कि ये जयराम टाइगर जो अपने सिद्धांतों के साथ अपने झारखंड की रक्षा के लिए, माटी माँ की रक्षा के लिए जो अभी उतरे हुए हैं, जो तेईस साल में नहीं हुआ है, वो इस बार झारखंड में देखने को मिलेगा आने वाला दो हज़ार चौबीस का चुनाव में और ये लोकसभा में।
चलिए, आ, कुछ छोटा सा सुंदर सा संदेश, चूँकि आप लोग विस्तार कर रहे हैं गांव के लेवल में,
ये
सफर सच
safar sach के माध्यम से जितने भी सुनने वाले दर्शक हैं सब लोग बोलना चाहते हैं कि जयराम महतो के जनभावना को घर घर तक पहुंचाए। उसके बाद पंचायत स्तर पर, उसके बाद क्या बोलते प्रखंड कमेटी तक ये जरूर एक दिन सफल हो जाएगा।
क्या कुछ बोलिएगा, छोटा सा सुंदर सा संदेश, पंचायत लेवल से आप लोग विस्तार कर रहे हैं,
हम लोग इस ये SAFAR SACH के माध्यम से हम बोलना चाहते हैं कि इस जन जागरण का जो मुहिम चला है इसको हम लोग घर घर तक पहुंचाएँगे।
घर घर तक पहुंचाएँगे।
बिल्कुल।
चलिए, इसी कड़ी में devendrmahto जी भी यहाँ पे हैं। devendrmahto जी, आप लोग अभी पंचायत स्तरीय इसको जो है सो विस्तार कर रहे हैं और ऑलरेडी बहुत बड़े बड़े कॉरपोरेट का पार्टी विस्तार हो चुका है कई सालों से, बरसों से। क्या गारंटी है 2024 में विस्तार जो अभी गांव लेवल से आप लोग कर रहे हैं, सरकार बना पाएगी क्या जेबीकेएसएस के?
जी, आपका सवाल बहुत अच्छा है और आपका जवाब देने से पहले हम थोड़ा सा बताना चाहेंगे कि आज जहाँ पे हम लोग खड़े हैं यह सिल्ली विधानसभा का सोनाहातू प्रखंड का दुलमी पंचायत का टांगटांग मैदान में, और हमारा आज का जो झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति का आगे पंचायत स्तर पे जो हमारा सोनाहातू प्रखंड हो या राहे प्रखंड हो, सिल्ली प्रखंड हो, अनगढ़ा प्रखंड हो, तमाम प्रखंडों में पंचायत स्तर विस्तार और गांव-गांव तक जन जागरण कैसे करें, इसको लेकर के लंबी समय तक गहन चिंतन, मनन चिंतन हुआ, बैठक हुआ, जिस आ, आज का बैठक का अध्यक्षता हमारे अभिभावक स्वरूप आदरणीय राधानाथ महतो जी, जो एक शिक्षक से जुड़े हुए हैं, अभिभावक के तौर पे हमारे आदरणीय रंजीत महतो जी, विदेशी दा, करम दा, पंचानंद दा, और फिर सिल्ली क्षेत्र से आए हुए पिंटू दा लोग, नीलकमल दा लोग, ऐसे कई सात आठ साथी लोग और लगभग लगभग राहे से, सोनाहातू से, सिल्ली से, हम लोग विभिन्न गांव से आज जुटे, सभी कोई अपने अपने बात रखें और हम लोग ने एक संकल्प लिया कि हम लोग भी अपने क्षेत्र के पंचायत और ग्राम स्तर तक अपना कमेटी का विस्तार करेंगे, जन जागरण अभियान चलाएंगे। और इधर हाल फिलहाल में जो आगामी आठ अगस्त को जो शहीद निर्मल दादा का शहादत दिवस है, उस शहादत दिवस के मौके पर हम लोग माल्यार्पण के लिए पूरे सभी आसपास के जितने भी पूरे पांच परगना क्षेत्र के जितने भी साथी लोग हैं जेबीकेएसएस के, सभी कोई हम लोग मिल कर के बृहद स्तर पर माल्यार्पण का कार्यक्रम करेंगे। जो सिल्ली में आदमकद मूर्ति है हमारे निर्मल दादा का, चूँकि निर्मल दा अलग झारखंड के लिए बहुत बड़ा योगदान दिए हैं। आज झारखंड अलग राज्य अगर हम लोग कहते हैं जय झारखंड, कैसे लिया झारखंड, लड़के लिया झारखंड, तो अगर लड़ने वालों की बात है तो बहुत महत्वपूर्ण योगदान निर्मल दा का है। और निर्मल दा का आठ अगस्त उन्नीस सौ सतासी का शहीद के परिणाम से ही हम लोग का पंद्रह नवंबर दो हज़ार को झारखंड राज्य का गठन हुआ। लेकिन उन्होंने एक बड़ा अच्छी बातें कही थी कि बनकर उठूंगा सवाल, बन पड़े तो रखना जवाब, मेरा खून बेकार ना जाए, मेरे खून का हिसाब रखना। तो आज उनका खून का हिसाब रखने की ज़रूरत है। चूँकि तेईस साल का झारखंड में हम लोग देखते हैं तो नियोजन नौकरी के लिए नियोजन नीति नहीं है, यहाँ के विकास पुल डैम रोड या उद्योग लगाने के लिए पुनर्वास नीति नहीं है, विस्थापन नीति नहीं है, कृषि नीति नहीं है, किसान को ससमय बीज नहीं मिलता है, खाद नहीं मिलता है, उसका लैम्प्स में धान नहीं बिकता है। प्रखंड स्तर से लेकर सचिवालय तक भ्रष्टाचार व्याप्त है। बहुत ही दयनीय स्थिति से झारखंड गुजर रहा है। हर जगह भ्रष्टाचार और एक तरह से कचरा का डब्बा बन गया यह झारखंड, जबकि झारखंड का गठन मांदर और हरियाली के साथ सामाजिक और आर्थिक उन्नति के साथ हुआ था। तो आज जैसे कि आप आपने कहा था कि हम लोग बड़े बड़े दिग्गज से टकराएंगे और हमारा विस्तार अभी नया होने वाला है और अन्य पार्टी का विस्तार पूर्व से है। चूँकि आपको हम बता दें safar sach चैनल के माध्यम से कि यह देश लोकतांत्रिक देश है और लोकतांत्रिक देश में सबसे बड़ी बात है बराबर वोट का अधिकार। चाहे वो किसान में किसान खेत में काम करता हो, खलिहान में काम करता हो, जंगल में काम करता हो या लेबर खलासी मिस्त्री का काम करता हो या बहुत बड़ा लाट साहेब हो, टाटा हो, अडानी हो, सबका वोट का कीमत एक बराबर। एक काउंटिंग एक के गिनती होगा जो लेबर खलासी कुली है और एक के काउंटिंग होगा टाटा अडानी अंबानी का। ये लोकतंत्र का सबसे बड़ी ताकत है। और हमारा विस्तार जो हो रहा है, ऑलरेडी टाइगर जयराम दा के नेतृत्व पे जो अभी पूरे राज्य में आंदोलन चल रहा है, हम लोग घर घर तक पहुंच चुके हैं, घर घर के लोगों के दिल तक पहुंच चुके हैं बस। और यहाँ जो हम लोग का झारखंड स्तर पे जो भी परिवर्तन और बदलाव का जो एक संकल्प लिए हैं, यह बदलाव सिर्फ एमएलए और एमपी का बदलाव का लड़ाई नहीं है। यह बदलाव तेईस साल का झारखंड में जो सरकार के अनुशंसा से जो बत्तीस एडवाइजरी कमेटी जो बनाया जाता है, जिसके अनुशंसा और जिसके मार्गदर्शन और दिशा निर्देश पर कोई भी नीति बनता है, जो बत्तीस में तीस गैर झारखंडी हैं तो बत्तीस में बत्तीस योग्य खतियानधारी संवैधानिक तरीके से जो प्रावधान होगा उसको स्थापित करने का बदलाव है। हमारा बदलाव है जो यहाँ गृह सचिव हो, विधि सचिव हो, कार्मिक सचिव हो या जेपीएससी, जेएसएससी, जेएसएलपीएस या जेपीआईटी के तहत नियुक्ति हो, तमाम नियुक्ति संस्था में, तमाम आयोग में झारखंडी खतियानधारी आदिवासी मूलवासी वहाँ पे बैठेंगे। एक शब्द में हम कहें तो चापरासी से लेकर चेयरमैन तक हर कुर्सी में झारखंडी खतियानधारी के लिए हम बैठा बैठाने का ये बदलाव और ये संकल्प है। तो निश्चित ही यह लड़ाई यहाँ के झारखंडी सवा तीन करोड़ जनता लड़ रही है, तो हमारे सामने कोई दिग्गज नहीं है, सबका सबका विदाई हो जाएगा।
मुझे ऐसा लगता है कि पंचायत स्तरीय जो आप लोग विस्तार कर रहे हैं झारखंड में जेबी केसेस का, वो पहली बार, पहली से यहाँ से शुरुआत हो रहा है शायद से, क्योंकि मेरे जानकारी के, लेकिन आप तमाम झारखंड के लोगों को क्या संदेश देंगे जो जेबी केसेस से तमाम लोग चाहते हैं कि पंचायत स्तर पे हम अपना शुरुआत करें जेबी से, जेबी के एसएस को लेकर के?
नहीं, ऐसा ऐसा बात नहीं है।
छोटा सा।
लगभग लगभग संपूर्ण झारखंड क्षेत्र में पंचायत स्तर का विस्तार का कार्यक्रम प्रारंभ हो चुका है। चूँकि हम लोग का कार्यक्रम एक अभी साठ चालीस वाला को लेकर के और भी हम लोग आंदोलन पे पूरे राज्य के क्षेत्र में झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति को पूरे राज्य में मजबूती करने के लिए अपना महत्वपूर्ण योगदान हम लोग पूरे प्रदेश स्तर में दे रहे थे। इसी वजह से हम लोग बाकी से थोड़ा सा लेट से ही सही, लेकिन बहुत ही मजबूती से हम लोग इसका शुरुआत किए हैं। और निश्चित ही आने वाले दिनों पे जब तक अब हमारा हर एक पंचायत पे कमेटी का विस्तार नहीं होगा, हम लोग जिस गांव में सोना पड़े, जिस गांव पे खाना पड़े या भूखे रहना पड़े या तो अलग अलग किसान के घर में माड़ भात साग भथल साग खाएंगे या माड़ भात खाएंगे, रहेंगे और अलग अलग गांव में सोएंगे और पूरा त्याग और समर्पण और अपना जीवन का संपूर्ण सदुपयोग इस झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति के लिए हम लोग देंगे और पूरे मजबूती से हर गांव स्तर में हम लोग का कमेटी का विस्तार करेंगे। जय झारखंड। अरे कैसे लिया झारखंड, कैसे लिया झारखंड? झारखंड के शहीद अमर रहे, बिरसा मुंडा अमर रहे, सिद्धू कानू अमर रहे, जेबीकेएसएस जिंदाबाद, टाइगर जयराम महतो जिंदाबाद, टाइगर जयराम महतो जिंदाबाद, जेबीकेएसएस का संघर्ष जिंदाबाद, झारखंडी भाषा संघर्ष समिति का बदलाव का संकल्प जिंदाबाद, अरे जेबीकेएसएस का आंदोलन जिंदाबाद। कैसे लिया झारखंड, कैसे लेंगे अधिकार? जय झारखंड, जय जय झारखंड।
देवेंद्रनाथ जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद। देवेंद्रनाथ महतो जिंदाबाद, जिंदाबाद। devendr mahto जिंदाबाद, devendr mahto जिंदाबाद, जिंदाबाद।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद।